हेलो फ्रेंट, वेल्गें मुझे आल मासे सब पॉर्टनी, एक चीज में जो आपको बताना भूल गया, मेरे हिसाब से इस बार जोसे मैं नहीं बताया आपको सारे पेपर का इन अवेसिस करके, इस बार का जो कटॉफ जाने वाला है, वो मेरे हिसाब से 56 जो है, प्लस रहेगा ठीक है, और हो सकता है, ये 56 और 57 के आस पास जाएगा, ओके तो मैं प्रीविडियो में ये बताना भूल गया था, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको सारी चीज़े प्रीविडियो में बता दी कि की कॉश्चन , एक बार में प्रीविडियो नहीं बनाया, उसमें क्वेको इस बा और बी और सी के बारे मैंने सारी चीज़े आपको बता दी। उस हिसाब से पेपर इस बार का आखान था। प्रिवियस पैटर्न पे आया था। और जो कट आफ हो गया वो मुझे लगता है। फसली तो कट आफ आने में तीन चीज़ों का बढ़ा हात होता है। फसली सीट हमारे पास कितनी है। जब बिछले साल से चीज़े देखता रहा हूं सीट जो है सीएस आई या जैसे की घटाता पढ़ाता रहता है। तो कभी 16-100, कभी 17-100, कभी 18-200 एक बात को कट आफ जर्नल का 50 गया था उस बार तो 3,000 सीट हो गई थी। तो उस हिसाब से अगर सीट जो है CSIAR सतरा सो या ठारा सो ही देता है तो उस हिसाब से पेपर एजी था। स्टुडेंट जैसा की परफॉर्प इसले एक्जाम में करते आ रहे हैं अगर वैसे ही करते हार रहे होंगे तो इस बार का कट आफ 56 या 57 रहेगा। जर्नल के लिए मैं बता रहा हूं वो बीजी वालों का जैसा की मैं देखता रहा हूं कि करीब जर्नल से उनका कट आफ जो है वो 10% के अबरेज लगपा कम होता है तो अगर जर्नल के लिए 56-7 है तो वो बीजी के लिए जैराफ आफ 46-47 ऐसा हो सकता है और फिर ना थी साब से CEST का 4-5% कर्किन पर्सें जैसा की कम होता है वैसे होता है एक जालता है तो आच्छिए को शोंगे आपकर गुटरिवाची को